बूत होंगे और बढ़कर आएंगे न केवल हम हमारे साथी दल भी बढ़ेंगे वेस बंगॉल की बात में थोड़ा सा करना चाहता हूं वहां संदेश काली के बाद आपकी स्तिती पिछली बार 18 सीटे आई थी और लोग मान नहीं रहते कि आपने मुझसे इंटर्व्यू में क करें जाहूं कि चुनाव काफी बाकिये वहां साथ चरन में चुनाव होना है बॉटम का अंकड़ा हमारा पचीस है पचीस से ज्यादा सीटम निश्चित रूप से बंगाल में इस बार बंगाल में भारतिया जुटा पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बन करूब पच्चिस सीटें बड़ा बड़ा वो है पच्चिस से ज्यादा तो यह कैसे होगा यह आपका जो साउथ इस्ट बेंगॉल में जो है आप काफी वीक हैं पिछली बार आपको शायद सिर्फ दो ही सीट मेली थी माठारा सीटों पे वो एरिया जो है वो आपके लिए बहुत अहम है कोलक लगातार पस्चिम बंगाल में संगठन का भी विस्तार किया है और चुनावी सफलता के आंकड़ों में भी विस्तार किया है 2017 से लगातार हम बढ़ते ही जा रहे है विगत विदान सभा चुनावकी में बात कर रहे हैं हम दो लोग थे 77 हो गए बहुत बड़ी जंप है कॉंग्रेस जीरो, कॉमिनिस्ट पार्टी जीरो आज प्राइम ओपोजिशन भारतिय जंता पार्टी वहाँ बनी ही हमारी दो लोग सभा की सीटे थी 14 में, 19 में 18 हुई और इस बार हम 25 को, 25 से काफी आगे निकलेंगे यह मेरा विश्वास है बंगाल की जंता एक करोडो रूपिया जो पकड़ा गया है इसमें एडी पर सवाल नहीं उठाती है महमता जी पर सवाल उठाती कि रूपिया कहां से आता है, रूपिया किसका है यह रूपिया बंगाल की घरिब जनता का रूपिया है वहाँ पर मोधी जी की योद्ना इस नीचे नहीं पहुंच रही है डर है उनको कि इस योदना से मोदी जी लोग प्रिय हो जाएंगे क्या दो से बंगाल के गरीब लोगों का क्यूं पांच लाग तक का उनको स्वास्ति की सुईदाय नहीं मिल रही है क्यूं अनाज उनका काला बजारी में बेचा जा रहा है क्यूं जल से नल नल से जल की योजना वहाँ ठीक से इंप्लिमेंट नहीं हो रही है क्यूं अब तक C.A.S.N. को महरूम रखा गया केवल और केवल वाट बेंग की पोलिटिक्स के कारोन ब्रष्टाचार के कारण ब्रष्टाचार उनका उजागर हो चुका है बंगाल की जनता के सामने ममताजी एक्सपोज हो चुकी है एक महिला मुख्यमंत्री के सासन में जीस तरह से संदेश खाली में सालों तक बेहनों माताओं पर अत्याचार होते रहे और उनके पार्टी के निताओं के द्वारा होते रहे सुप्रीम कौर्ट और हाई कौर्ट को दखल करने पड़ते तब जाकर एरेस्ट करते हैं सर्माण मैं जिनोंने वाट दिये वो बंगाली माताओं बेहनों की बात कर रहा हूँ उन पर आपके पार्टी के निताओं अत्याचार करें आप उनको एरेस्ट नहीं कर रहे हो और हाई कौर्ट ने ओर्डर करने पड़ते हैं बंगाल की जनताओं सब जानती है मेरा तो बंगाल की माताओं बेहनों से करबद निविदन है कि इस बार सक्ति का परिचय राहूल के साथ-साथ ममता जी को भी करा देता है इस बार मोधी जी कश्मीर काफी दिनों बाद गए आर्टिकल 370 रिपील होने के बाद उनकी बहुत बड़ी सभा हुई वहाँ पे क्या आप लोग को उमीद है कि वहाँ चुनाव में आप लोग अच्छा करेंगे कश्मीर वेली में कोई अकाउंट खुलेगा दिखे कश्मीर वेली में भारती जनता पार्टी का अकाउंट खुलना न खुलना यह बड़ी बात नहीं है परंतू तीन परिवारवादी पार्टीों ने कॉंग्रेस पार्टी, एन्सी निशनल कोंफरेंस और पीडिप यह तीन परिवारवादी पार्टीों ने वहाँ पर लोग तंत्रको पनपने ने दिया आजादी से अब तक वहाँ पंचायच चुनाव नहीं है पहली बार हमने 30,000 पंच सरपंच को चुनाओ कराता है, सिल पंचायत बनी, जिल्ला पंचायत बनी, पहले वो तीन पार्टी जिसका चिट भाड़ते थे, वो ही नेता होते थे, मैं घाटी के मुसलमान भाईयों बेनों को कहने आया हूँ, कि आप कुरुपिया, अगर चाहते ह है कि जमुर्यत पाताल से निचे तक चली जाए, लोगतंत्र पाताल से निचा चली जाए, इसके मूल पाताल से निचे जाना है, तो ये तिन परिवारवादी पार्टियों को साप कर दो, जिसको वोट देना है ना इसको दो, परन्तु कस्मिर में तब ही जाकर लोगतंत्र आ रहा है यह 370 का हुआ बनाये थे भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने मोदी जी ने 370 को समवाप्त कर दिया आज हर कस्मीरी को पांच लाग से ज्यादा स्वास्त को मिलता है पाने मिल गया चावल मिल रहा है सारी स्वास्त की सुविधाय मिल गई है बड़े बड़े कस्मीर में 30 साल के बाद ताजिया का जुलूस निकल रहा है मुरम का जुलूस निकल रहा है यह लोगतंत्र की बहाली के कारण हुआ है एक बार कस्मीरी की जनता ने हिम्मत करना चाहिए जिन लोगों ने 75 साल तक कस्मीरी की जनता को लोगतंत्र से महरूम रखा समविधानि पार्टी को वार्ट दीजिए जिसको देना है इसको दीजिए परन्तु घाटी में एक बार ये तीन परिवारवादी पार्टियों को सबक सिखाना चाहिए कश्मीर में चुनाव कब होंगे यह मैंने आप से सवाल बहुत बार पहले भी पूछा है इस बार बोला गया कि पार्मिलिटरी पोर्सेस की कुछ कमी है क्योंकि नैशनल इलेक्शन हो रहे हैं तो नहीं हो पाई तो इसका मतलब जल्दी होने चाहिए सुप्रिंग कॉर्ट ने ओडर ही किया है सप्टेंबर तक कराने चाहिए तो अउटर लिमीट है सप्टेंबर के पहले हो जाए एक सवाल जो की बार बार होता है आप लोगों का नारा था कि मंदिर वही बनाएंगे वो आप लोगों ने बनवाया प्राण पुतिष्ठा हु की है तो क्या यह अगले उसमें पांच साल में देखने को मिलेगा इस सारे मसले कौट में लंबी थे इस पर मेरा अभी कुछ भी कहना है उचीत महीं है परंतु मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूं राम मंदिर में हमारा पालंपूर कारेकानी का भारतिय जनता पार्टी का वादा था कि हम समवेधानिक रूप से प्रभुश्री राम का भव्य मंदीर अरोध्या में बनाएंगे 500 साल से करोडों रामभक्त जिसकी रहा देख रहे थे वो का मोदी जी ने पांच साल में भी कर दिया सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आ गया भूमी पुजन भी किया औ 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्टा करकर प्रभुश्री राम को अपने भव्य मंदीर में बीराजित करने का काम भी नरेंद्र मोदी ने कर दिया और मैं मानता हूं कि जो द्रस्य है वो क्षण है 10,000 साल का क्षण है मेरी बात याद रखना 10,000 साल तक न किवल भारत दुनिय इस क्षण को भुला नहीं पाएगी और ये बहुत बड़ा लोगतंत्र का उदार्ण है क्योंकि भारत में हिंदू मैजोरेटी में होने के बावजूद भी 75 साल तक हमने राह देखी कि हमें कौर्ट और करे उसके बाद ही हम मंदीर बनाएंगे और पूर्णत तरह समवेदा अनिक रुप से कौर्ट के ओर्डर से मंदीर बनाया दुनिया में ऐसे उदान बहुत कम मिलते हैं जो भारत ने दिया है और उसका मोदी जी के समय में होना भाजपा के समय में होना हम सब का स्वाफाग्य हममान को बस कुछ सवाल दो तीन सवाल और आपको मैं उत्तरप्रदेश के बारे में सवाल पूछे भिना नहीं जाने दे सकता क्या इस बार उत्तरप्रदेश में आपकी परफॉर्पंस्स 2014 से भी ज्यादा अच्छी होगी निश्चीत रुप से हम उत्तरप्रदेश में हमारा अब तक का सबसे अच्छा पर्फरमेंस करेंगे 2014 से भी ज्यादा सीटों इसका मतलब राय बरेली में आप जीत सकते हैं कन्नौज, महिनपुरी, आजमगर्ड इन सब में सीटों के नाम पे न पढ़िये पूरी उत्तरप्रदेश की जनता परिवादवाद से तरस्त है इस वार परिवारवादी पार्टियों को जनता सबक सिखाएगी एसा मुझद धरोसा है आप से हर बार जब इंटर्वियू करते हैं तमाम सवाल पूछते हैं, देशभर की बाते होती हैं